हेलो बच्चों बच्चों ये वीडियो फिर से मैं आपके लिए लिके आया हूँ लस्ट वीडियो था करласт का इसमें अपने बहुत रिमांड की थी मैंने पुछ था किन टापिक्स आपको दिक्कत है तो कई बच्चों ने कई टापिक्स बताएं जो मैं पिकप अभी कर रहाऊ वो electricity है उसके कुछ questions important आपको दूँगा और साथ में चीज़ें brief भी करूँगा थोड़ी उससे पहले कुछ important चीज मैं बता देना चाहता हूँ देखें पहली बात यह कि कई बच्चे ऐसा पूछ रहे हैं comment section में डालके कि सर्थ CBSC का paper leak हो गया है science का मैं आपसे यही कि paper leak हो गया है या नहीं हो गया है आपको उससे मतलब नहीं होना चाहिए इस समय आपका पूरा ध्यान आपकी studies पे होना चाहिए वही आपको flying colors में लेके आएगा वही आपको winner बनाएगा तो इन यह जो informations हैं rumors हैं basically इन सब को दिमाग से आप निकाल दें है ना study पे focus करें पक आप में यह करूँगा और उसके लिए पहले ही थोड़ी माफी चाहूँगा कि कई बच्चे मुझे phone करते हैं कई बच्चे WhatsApp कर रहे हैं मैं उनका reply नहीं दे पा रहा हूं उसका reason आप समझ सकते हैं कि सुबेश शी शाम तक मैं आप ही लोग के लिए लगा रहता हूं केवल YouTube यूटूब पे वीडियो नहीं बाकी मेरी offline कोचिंग भी है जहां पूरा मुझे समय और जिम्मेदारी responsibility मुझे निभानी पड़ती है साथ में YouTube पे भी मैं aggressive तरीके से वीडियो बनाता हूं आप देखते ही होंगे और आपके comments वेगरा भी मैं पढ़ता रहता हूं तो आप शायद 5 लाग हो जाएंगे हम लोग और दिन में 5-6-600 call आने लगती है exam time में किसी भी एक बंदे के लिए बस का नहीं है कि वो 5-600 call handle करे पागल हो जाएगा आप सूचिए खुदी सूचिए आपको दिन में कोई बोल दे कि 100 call आप करिए तो 100 call लगाने में आपको कितने परि important question भी दूँगा और साथ में यह भी बताऊंगा जैसे मैंने और वीडियो बताएं कि most expected questions का link with solutions with revision notes description के link में हैं वहां से आप ले सकते हैं और पपा में इसे बात करें आपके लिए fruitful information हो तो इसको use करें आपके career से बढ़के कुछ नहीं है और बाकी जिसे मैंने बार बार आपने बताएं कई लोग कहते हैं तरह तरह के दिमाग लगाते हैं तो दिमाग मत लगाई अपना फायदा देखें आप अपने school के teacher से ले ल ले थोड़ा briefing भी करता जाओंगा साथ साथ तो चली यह बात जैसे मैं आपसे बता रहा है कि चैप्टर वन electricity और electricity चैवला पहला चैप्टर रहा रहा वेरेविल रिश्टर स्टेट इन ब्रीफ दा मीनिंग और वेरेविल रिश्टर यह वेरेविल रिश्टर क्या होते हैं इसका मीनिंग तो जिन रिश्टर का हम लोग रिश्टर चेंज कर सकते हैं चेंज करने में एक डिवाइस होती है बैसिकली और पढ़ेंगे उसका इस्तेमाल भी करेंगे लैब में आप तो उसको कैसे करते हैं उसका सर्कूर्ट डियागराम भी थोड़ा सा पढ़ लीजेग तो आप जानते है लेक्टिक करेंट के फॉर्मूला क्या होता है आई इस अगल टू क्यू बाई टी यह आपको पता होगा याद करके लिखिए कल किसी बच्चे ने पुच्छा था टी क्या होता है तो इसके लगता है जैसे साल बार आप में पढ़ा नहीं तो टी होता है ट सिंबल ए होता है तो इसको लिखना मत बूलिएगा नहीं नंबर कर जाते हैं इसके अच्छा दूसरी चीज़ और हाँ यह कुश्चन देखिए बहुत फेमस है बहुत चोटा है बहुत इंपॉटेंट है calculate the number of electrons constituting one column of charge एक कुलाम चार्ज में कितने electrons होते हैं आपको एक फर्मूला और मालूम होगा यह तो फर्मूला आपने देखा ही देखा बेटा और दूसरा एक फर्मूला आपको और मालूम होगा जिससे लिखते हैं Q is equal to N E है ना यह है एक electron का चार्ज यह number of electrons जितने होंगे और वो constitute करते हैं Q यह तोटल चार्ज को और Q होती है कुलाम की यूनिट इस वार्मूले से आप निकाल सकते हैं कि एक कुलाम यानि Q की यह का one put कर दीजे N आपको पता नहीं है electron का चार्ज होता है 1.6 into 10 की पावर माइनस 19 कुलाम अब यह value आप डाल दीजे तो N यहां से calculate कर यह बड़ा famous question है गूम मूम के आता रहता है ध्यान लखेगा और यह जो formula है ना यह एक चीज़ और हमको बताता है जो question आप से पुछा जाता है यह कि इदर लिख देता हूं एक दो natural number बोल दो चलो भाई negative तो होगा नहीं तो एक electron जाएगा यह 2 जाएगा यह 3 जाएगा यह so on जाएगे लेकिन एक और दो की बीच में अगर आधा electron भेजना चाहें तो आधा electron नहीं जाता pawn 3 by 4th electron नहीं जाता 1,2,3,4 electron ही जाते हैं इसी को बोलते quantization of charge है ना quanta हो जा रहा है 1,2,3,4,5 आधा pawn एक तिहाई नहीं जाता इसे ही बोलते quantization of charge q is equal to any तो यह बाते आपको पता होंगी और नहीं पता तो पता होनी चाहिए बेटा आप physics पढ़ रहे हैं मज़ेदार चीज़ है physics anyway calculate the resistance of a wire यह देखे numerical है इसको solve करके मैं दिखानी रहा हूँ आपको बस brief देखा हूँ आप इसको अच्छे से करी रहा हूँगे अब यह question देखे बड़े यह numerical आप करिए न आपका देखे मज़ा आ जाएगा मज़ा आने का मतलब है कि आपकी preparation first class होने वाली है बेटा क्योंकि यह numerical कर लेंगे तो जो बोर्ड मी numerical आएगा वो मुस्कुरा के आप कर लेंगे बस इसको थोड़ा समझ लीजिए calculate the electrical energy consumed by 1200 watt toasted in 30 minutes अब देखिए energy consume पूछा है पावर नहीं पूछा है तो energy consume का formula आपको पता है क्या बिलकुल पता है इनलों को electric energy work done लिख दीजे यह electrical energy लिख दीजे और यह value क्या होती है वी आई टी वी आई टी अब जो और ohms law में पता है वी इसको आई आर ohms law पताता है तो जहां जो values दी होंगे उससे हम change कर लेंगे यह आपर तो देखिए यहाँ वाट दिया ना पहचान ही इसको बिटा जरा सा यह T यह EYT लिख दीजिए electrical energy की बात हो रही है तो electrical energy विटा क्या हो गई power into time मैं वसे discuss करने लगा यह आगे में discuss नहीं करूंगा briefing ही दूँगा तो 1200 वाट यह देखिए वाट में लिखाई हुआ कौन सी दिक का 30 मिनट आप देखिए 30 मिनट रखते ही गलात सवाल क्योंकि SI सिस्टम में सेकंड्स में रखते हैं तो 30 और एक मिनट में 60 सेकंड्स खेल कतम हो गया जो भी आएगा गुड़ा भाग कर लीजेगा यह जूल ब हमारे का लिए भी कर लीजे का मैं सौल करके नहीं दिखा रहा हूं अब तो ला इसको आगे स्क्रॉल करता हूं अगले कोश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं यह देखिए यह सब कोश्चन बहुत इंपॉर्टेंट आते जाते हैं विद यहल्प आफ इस सर्किट डाइग सिरीज कॉंबिनेशन या पारलल कॉंबिनेशन रेटेंशन के पहचांदों कैसे हैं तो सिरीज कॉंबिनेशन होता है ऐसे ऐसे का मतलब जिसे उस्कूल में आप लाइन लगाते हैं ना चुट्टी की समय अब तो बड़े हो गया होंगे एक की उपर एक चड़ जाते होंगे मेरे कहने का मतलब है बच्पन याद कीजिए जब आप क्लास सेकेंड फर्स्ट में थे तो एक के पीछे एक लाइन लगाते थे ना एक के पीछे एक लाइन भी लगा दी आर्वन अर्टू है ना बस यह बन गया सीरीज और अभी जो इस्तिति आप लोग ने बना रख किये दे इसका आर्वन देख लीजे इसका आर्टू देख लीजे तो आर्वन का एंड यह तो तार है ना इसको रिस्टेंज नहीं मानते हैं वो समझने के लिए होता तो हई है कुछ नहीं मानते इसका भी ए और इसका भी बिटा एंड इसका भी दूसरा सीरा भी पर इसका भी दूस सेम तो नहीं हुए सीरीज हो गया तो बस चोटे ही चोटे हैं बाकी तो आप 11 12 12 में पढ़ेंगे और अच्छी बढ़ाई करेंगे तो सीरीज पैलल पैचानिए और सीरीज वैलल का फॉर्मूला भी वर्ल्ड फेमस फॉर्मूला है बच्चे तो खुब बढ़ियां याद करते सीरीज के लिए क्या लगाते है और इसकर टू आरवन प्लस आरटू एंट सोन उसमें कौन सी विशेज बात है और यह पैलल के लिए आजाए बच्चो वन अपॉन आरवन प्लस वन अपॉन आरटू एंट सोन ठीक है अब इसमें बात और ध्यान की जा सकती जो पैललल वाले होते हैं तो जल्दी करने के लिए क्या करते हैं हम लोग 1 upon r को 1 upon r1 plus 1 upon r2 को solve करके पहले ही लिख लेते हैं solve करने का मतलब क्या LCA में गरा ले लो बटा तो 1 upon r कर दो अब यह मैं आपको discussion करने लगा solve करने पर जो कि मुझे नहीं करना था r1 plus r2 तो यह r की value उसको को पलट लो तो आर क्या हो गया r1 r2 upon r1 plus r2 यह formula आप याद कर सकते फॉर parallel combination जब दो रेइस्टर सो तीन के लिए असा ना बनाना बिटा तो r1 r2 यह जल्दी से निकला आता है फटा फट है ना यह trick है जब मैं आपको पढ़ाऊंगा in detail तो यह trick भी बता दूंगा आप पहचान गए माली जी यह 3 ohm का है उपर वाला और नीचे वाला दो ओम का है ठीक है अब normal procedure से लगाएंगे तो 1 upon 3 plus 1 upon 2 फिर solve करेंगे और इसमें रखेंगे तो देखे कितनी असानी साथ जाएगा 3 औ 2 है ना तो 3 into 2 upon 3 plus 2 5 तो सीधे एंसर हो गया 6 by 5 एक लाइन में असर भी लिए लेकिन ध्यान की दो रेश्टर के लिए होता है अगर जादा के लिए होगा तो फामुला फैल जाएगा बड़ा हो जाएगा समझ रहे होंगे बिटा आप यह सारे इंपोर्टन चीज़े हैं अब देखिए आगे बात करते हैं यह एक ग्राफ है यह ग्राफ भी पुछा जाता है अब यह ग्राफ को आप समझ लिजेगा इसको भी बना एक्स्प्लेइन करने लगोंगा तो एक घंटे का वीडियो बन जाएगा तो आप परशान हो जाएंगे एक्जाम टाइम में इत्ता लंबा वीडियो दोने में इसम कर सकते हैं इसमें कोई ऐसी विशेज बात नहीं है अंदाजा कि यह मैं दे दूँ थोड़ा सा को कि यह डिफिकल्ट कई बच्चों को लग सकता है तो थोड़ा इसको मैं स्क्रॉल डाउन करता हूं जैसा ऊपर आ जाए तो मज़ा आएगा इसको डिसकेस करने में चली साब टू इस्टुडेंट्स परफॉर्म एक्स्परिमेंट्स ऑन टू गिवन रेजिस्टर्स अरवन और टू प्लॉट दा फॉलूइंग वी आई ग्राफ यह दो बच्चों ने ग्राफ न ग्राफ टू प्लॉट कर दिया अब आरवन आटू से बढ़ा है इसा बोलता है वीच अब आर के आर अब यह आरवन ले लो अगर तो इसको लिखना चाहिए वीवन अपॉन आई वन और आटू ले लो इसी तरीके से तो यह होना चाहिए वीटू अपॉन आई टू तो अब इसमें समझे कि कौन सा ग्राफ बढ़ा है अगर यहां पर एब एक पॉइंट ले ले एक सेम आई के लिए देखें हमने क्या किया यहां यह जो भी वेलू होगी आई की सेम होगी ना बटा यह मैं इसलिए बता रहा हूं कई बच्चे समझ नहीं पाते हैं अब यहां से आई ऐसे खीच दो लाइन अगर यह आई दो एंपियर है समझाने के लिए बता रहा हूं यहां पर ěए दो एंपियर है और यहां पर आई कितनी हैं दो एंपियर क्या बोलते हो और यहां पर आप ऐसी लाइन खीज देंगे तो यह क्या बताता है पोटेंशियल, suppose कर लेते हैं, यह कितना है, 4 वोल्ट, suppose समझाने के लिए, 4 वोल्ट, तो यहाँ पर जो coordinates बने, 2A की current हुई, और 4 वोल्ट का आपका, क्या बोलना चाहिए, 4 वोल्ट का आपका resistance हुआ, और यहाँ इसी तरह कुछ और का हो रहा होगा, तो देखे, R1, R2 बड़ उजने करते कहीं आपको यह, तो देखे, कितनी असानी से आप निकाल सकेंगे, तो यह आ जाते हैं हम लोग, इसको लिख लो, ऐसे V1 is equal to I, और यहाँ लिख देते हैं, R1 एक के लिए, और बाजू वाले के लिख दो, I into R2, अब देखे, क्या है न, I तो सेम ले लिए, V के सरूरत भी नहीं थी, यहाँ पर समझाने के लिए लिख दिया, I same ले लिए, तो यह आई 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 सेम हो गई, अगर अब यहाँ पर R1, R2 में, R1 बड़ा है, कुश्चन में कहा है, देखे, अगर R1 बड़ा है, तो V1 बड़ा होना चाहिए, यह R1 is greater than R2, तो V1 is greater than V2, तो V1, तो यहाँ क्या हो जाएगा, इस ग्राफ में क्या हो रहा है, V2 is greater than V1, और इसमें क्या हो रहा है, V1 is greater than V2, और हमें चाहिए क्या V1 is greater than V2, यह ग्राफ हमारा सही है, यह ग्राफ रहा होगे, आप समझ पा रहे होंगे, थोड़ा सा असानी से मेरी बात सुनिएगा, लंबा वीडियो हो जाएगा इसकी मुझे चिंदा हो रही है एनिवे आगे चलते हैं हम लोग कुश्चन आपको दिखा देता हूं मैं जल्दी जल्दी अब ऐसे कुश्चन देखिए भर भर क्या आपको मिलते कोई भी तकलीफ आपको नहीं होनी चाहिए बटा देखिए यह लैंप अले कुश्चन तो लगता है कि पहले से तयार रहते हैं एनलेक्टिक लैंप ऑफ 24 ओम वेगरा वेगरा इसको सौल करना निकाल लीजिए वही फॉम्ले दो चार हैं पावर के पी स्कुर्ट वी आई आई आप जानते हैं और वी आई में वी आई को बदल बदल के ती तो लो नहीं होता कि टेम्प्रेचर कॉंस्टेंट होना चाहिए और बराबर आता है ना तो चलिए आगे देखते हैं अभी देखिए ओम्सला के बात यहां आ रही थी स्टेट ओम्सला ड्राय सर्किट डाइग्राम यह आप दिखाई देंगे इंपॉर्टेंट है और दिखते हैं लोग यह सारी बात आप करिए आपको मज़ा आ जाएगा बिल्कुल अभी देखिए करेंट ड्रॉन अभी सर्क होना चाहिए यहां पर मेंस है वो कुछ वैलू आप माल लीजे सवाल में रेक्टिफाई कर देंगे हम लोग मालीजी दो वोल्ट है दो डाल दी अपमें कल्कुलेट कर लीजे क्या जाता है इसमें तरह दसमा एक्स्पेंड दा तर्म हीटिंग एफेक्ट आफ करेंट यह द लोगर होगे उतना ज्यादा है जितने टाइम और आई स्कॉयर के परपोर्शन होता है एक्स्पेंड वाइन इनट कैस लाई और गनिस फिल्ड इन बल्ब क्यों बढ़ी आती है मैं क्या बता हूं को हुदी मालों है बल्ब के अंदर पहले वाले इंडेसेंट बल्ब जो जल यह ऐसे समल लो बल्ब हो गया यह चुड़ी उड़ी लगे होती ही न और यहां ऐसे फिलामेंट होता है बल्ब का है ना बटा तो यह फिलामेंट में यहां पर आपको गैस भरते हैं इनर्ट गैसे इनर्ट गैसे इसलिए बहर देते हैं कि जिससे यह जब गरम होता है ना ब जिसने कि यह जले नहीं किसी भी चीज को जलने के लिए अक्सीजन चाहिए होती है तो बंड करेगा वो तो प्सीजन नहीं मिलेगी वो जलेगा शुस भाटउस जनद बरते हैं अब एक सवाल आपके लिए सोचने के लिए कि इसमें ऐसा क्यों नहीं करते कि कुछ भी न भरे वैक्यून क्रियेट कर दे, सोचो बताना केमेंट करके, कि ऐसा क्यों नहीं करते, कि बल्ब में इनट गैसेसम भर रहे, अरे बाई कुछ न भरो छोड़ दो, फिर क्या, ज़रा सोच के बताईएगा, यही है फुजिक्स का मज़ेदार चीज, जी कुछिन मैं कोई याद करके नहीं बैटो, आपसे बात करते करते दिमाग में आगया तो मैंने पूछ लिया आपसे, आप सोच के हमको बताईएगा, है ना बिटा, आगे बात करते हैं, फाइंड आट इफॉलउइं इलेक्ट्रिक सरकेट, अब यह करेंट विरेंट फ्लो बिल्कुल बढ़िया सवाल, मज़ेदार, आपको मलब, कॉंसेट आपने पकड़ लिया है तो, आपको मज़ा आएगा आइदम, यूविल, जैसे क्रॉसवर्ट्स कई बच्चे नहीं खेलते हैं, आजकल तुपब जी खेलते हैं, तो पब जी जैसे नहीं खेलते हो, वही पब जी है यह, अभी ना खेलना पब जी पढ़ाई पी चालू रहना वेटा क्वेशन, वही सारे कुशन साथ त्यार कीजिए, कोई भी स्पेशल चीज नहीं है, आप जरूर इसको कर लेंगे, मैं उमीद लगती है, यह देखिए, कुछ ऐसे डियाग्राम बने हुए है, अभी यह देखिए, यह देखिए, यह देखिए, कलकुरिट दे मशीन का, मशीन आपकी स्केल भी हो सकती है, पटरी, यह यह यह, पटरी, रूलर, स्केल, यह एक मशीन हो गई आपके लिए, नपाई कामाता न, एक डिवाइस हो गया, तो यह डिवाइस जो मिनिममम, रीडिंग नाप सकता है, जो लीस्ट काउंट, जो मिनिममम लीस्ट का क्या कर सकता है अब इसके अंदर मिनमम आपको देख पारा नहीं देख पारा मालूम नहीं एक मिली मीटर से कम का खाना बने ही नहीं है तो हम नापेंगे तो एक मिली मीटर तक नाप पाएंगे उसे जदा नाप ही नहीं पाएंगे ठीक है तो यही लीस्ट कॉंट का यही सब्सक्राइब कर दो 20 डिविजिन से 0.5 मार्क है अपना बीस खाने बने होंगे तो उसे चुट्योटे निकाल सब्सक्राइब कर दिया क्या जाता है एनिवे तो आगे समझते हैं लोग इडिटिफाई दे सीरीज कॉंबनेशन अब देखिए पैचानिये थोड़ी प्रैक्टिस के लिए आपका बना दिया है किसमें सीरीज है किसमें पहलल क्योंकि अगर आपको इस समझ में आएगा तो निमेरकल लगा पाएंगे वरना तो हरी हरी बोल टिकनामेटर में याद किया था ना पी पी बी पी एचछ भी पंडित बंद्री परसाथ हरी अरी बोल वेच आप देखिए और आई वी और आई का रिप्रेजेंटेशन पूछा है आप देखिए ओम्सला जो बनाते हैं आपको इतना बिलकुल नॉलेज है ही साहब क ओम्सला क्या बोलता है ओम्सला बोलता है वी इसकल टू आई आर या कहतीजे वी अपॉन आई इसकल टू आर तो कहता है वी और आई को आप बदलेंगे तो वी और आई तो बदलेगा लेकिन इका रेशियो नहीं बदलेगा है ना इस पैशल केसे में बदलता भी है जब गर प्रेशर तो वी बढ़ाने पर आई भी बढ़ेगा लेकिन रिश्यू नहीं बढ़ेगा क्या मतलब है और एक वोर्ट एक वोर्ट अब देखिए इसको दो को चार कर दिया तो इसको हमने दुखो देखो यहां पर निकालो तो वी अपॉन आई निकाला ना बेटा तो वी अप यहां गया दो इधर आजाओ तो चार वी और यह दू फिर से दो आ गया यांनि इसका रिश्टेस कितना है इसका रिश्टेंस यहां से निकाल सकते हो आर की वैलू कितनी है तो दोनी रिटिंग के बदल गए वी वान है इसको अटाओ यह वी वन है और यह आइवन न books लोट है तो यह बनाते न शृत लाइन मिलेगी रहता है घानते न स्लोप कही निकालना होता है तो ऐसे निकालते हैं, perpendicular upon base, यह जैसे slope आप निकाले, इसको लिखो A, B, C, यह theta जैसे, यह pythagoras triangle बन गया न, 90 degree वाला, तो उसमें slope निकालते हैं, तो slope, उसको बोला जाता है, A, B upon C, B, this is the slope, है न, अब यह slope, इस line का तो देखो हर जगा same है न, यहां से भी तो theta बनेगा, कहीं भी बना तो यह slope सेम होता है, और इस slope को भी resistance बोलते हैं, मैं confuse नहीं करूँगा, आपको थोड़ा और आप बच्चे से पढ़ाई करेंगे, तो समझेंगे, graph में जो बच्चों पढ़ा होगा, समझेंगे, तो यह graph सही है, बाकी दिक्केते हैं, हो सकती हैं, तो यह figure भी ohms law को verify करती ह और इसी के साथ यह important, मैंने जो भी important question दिये हैं वो भर भर के नहीं दिये हैं, क्योंकि मुझे मालूम है, कि important question 16 की जिकब 32 देना बहुत असान है मेरे लिए, पूरी किताब चाथ दो उसमें, लेकिन मेरा यह सूचना रहता है बटा, कि आपको questions, मेरी ऐसे analysis रहती है, कि 15-17 question ही आपके पास आएं, जिससे practically आप उनको कर भी पाएं देखिए, आपको कोई एक ही chapter नहीं पढ़ना है बटा, आपको तो पुरा science के परचा देना है ना exam, science में जैसे कि 5 chapter physics में, reflection, reflection को अलग कर लेंगे, तो 6 chapter बोलने लगेंगे आप, बड़ा है वो, और इसी तरीके से bio मे 6 chapter हैं, और इसी तरीके से chemistry में 5 chapter हैं, तो आपको total कितने होगा, 6, 5, 11 और 11, 5, 16 chapter, 16 chapter, इसी RT के हिसाब से reflection में, 16 के 17 और 18 भी हो सकते हैं, तो इस तरह आपको एक साथ लेके चलना है, तो 15, 17 question ही आपके लिए अच्छे रहते हैं, तो anyway, यह मुझे लगता है, वीडियो आपके भी अच्छी बात कीजिए, वैसे तो मैं इससे में बोलूँगा, examination time में, दोस्तों से ज़्यादा चर्चा मत कीजिएगा, confidence कम, और डराने वाली बात ज़्यादा हो जाएगी, तो believe in you, you can do it, you will do it, अपना career बनाएए, ममी पापा का नाम रशन कीजिए, मुस्कुरहत फेरला और अपने जीवन को खुब अच्छा बनाएए, wish you all the best, God bless you बेटा, वीडियो अच्छा लगे, तो like करना मत भूलेगा, तो मैं कहना ही बूल जाता हूँ, आपको याद है न, God bless you